So hi everyone, I am Nitish, welcome back to my channel star bseb. दोस्तों आज मैं आपको board exam mein copy kaise likhen देखिए यह बताने वाला हूं और इसके कुछ टिप्स मैं आपको बताऊंगा जिसके द्वारा आप board exam में बहुत ही अच्छे से कॉपी लिख सकते हैं और ज़्यादा मार्क्स इंक्रीज कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए हम लोग का जो सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है इसमें, इसमें आता है board exam mein copy kaise likhen भैया। तो इसमें सारा चीज़ स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा, आपको सिंपली सुनना है और इम्प्लीमेंट करना है। देखिए यहाँ पे जो इसका आंसर, आंसर होगा वो देखिए, अगर आप छात्र हैं और आप दूसरे छात्र के कंपेयर में कितना भी बुद्धिमान क्यों न है, अगर आप में कॉपी लिखने का ज्ञान नहीं है तो आप ज़्यादा मार्क्स नहीं ला पाएंगे और आपके कंपेयर में जो दूसरा छात्र होगा वह ज़्यादा अंक ले आएगा। एग्ज़ाम में सही से कॉपी लिखने पर अधिक मार्क्स मिलते हैं। और सवाल यह है कि board exam mein copy kaise likhen, इसके लिए मैं आपको 10 से लेकर 12 टिप्स बताऊंगा जो आपको कॉपी लिखने में काफ़ी प्रभावशाली करेगा और जिसे आप फॉलो करके board exam mein copy को बेहतर तरीके से लिख सकते हैं और दूसरों से अधिक अंक ला सकते हैं। देखिए इसका कुछ टिप्स मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए इस टिप्स को आपको फॉलो करना है, फॉलो कीजिएगा तो आपको बहुत ही ज़्यादा मार्क्स आ, आ जाएगा। देखिए सबसे पहले आपके पास 2 से अधिक पेन होना चाहिए। देखिए जब भी आप एग्जाम हॉल में जाए तो आप 2 से अधिक पेन लेके जाए ताकि आपका एक पेन अगर बंद हो जाए तो दूसरा पेन से आप लिख सकें। उसके बाद देखिए सेकंड टिप जो है हैंडराइटिंग अच्छा होना चाहिए। देखिए हैंडराइटिंग में आपको सुधार करना है और जितना हो सके आपको हैंडराइटिंग पे ध्यान देना है और उसको बेहतर तरीके से लिखना है। उसके बाद देखिए थर्ड टिप्स है क्वेश्चन पेपर को ठीक से पढ़े, ठीक से पढ़े। देखिए कभी, अ, कभी ये होता है कि क्वेश्चन पेपर को हम लोग नहीं पढ़ते हैं और बनाना रहता है कुछ और बना देते हैं कुछ। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पेपर को ढंग से पढ़ना है, ठीक से पढ़ना है, उसके बाद हम लोग को बनाना है। देखिए उसके बाद tips number fourth, tips number four में देखिए आपको क्या करना है, आपको यह पूरी तरीके से क्लियर होना चाहिए कि किस कैटेगरी से कितना मार्क्स मिलेगा और कितना सवाल हल करना है। देखिए आपको पहले क्वेश्चन पेपर को पढ़ लेना है, उसके बाद आपको पहले से ही पता होना चाहिए कि किस कैटेगरी से कितना मार्क्स होगा, तो ये इससे आप कम टाइम में ज़्यादा आप बना सकते हैं क्वेश्चन। तो उसके बाद चलते हैं हम लोग 5 नंबर टिप्स पे। देखिए कोशिश करें कि सभी प्रश्नों का आंसर अपने शब्दों में ही दे। देखिए कोशिश आपको रहना चाहिए कि आप अपने शब्दों में ज़्यादा ज़्यादा आंसर दें। देखिए एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम में जो भी क्वेश्चन, अ, ज-, क्वेश्चन जो, जो जांचते हैं तो वो ज़्यादातर मतलब कि अपने भाषा में ही मतलब जो लिखा हुआ रहता है तो उन पे ज़्यादा मतलब वो नंबर देते हैं। तो इसको, इसलिए आपको अपने ही भाषा में लिखना है, किताबी भाषा में ज़्यादातर नहीं लिखना है। उसके बाद देखिए जितना आवश्यक हो उतना ही अपने शब्दों में उत्तर दे। देखिए जितना क्वेश्चन कर रहा है उतना ही आंसर में लिखें, उससे ज़्यादा आप आंसर में नहीं लिखें, नहीं तो आपका मार्क्स कट भी सकता है। उसके बाद देखिए टिप्स नंबर सेवन में आपको क्या करना है, देखिए कॉपी पर कहीं भी कट फट ना करें। देखिए कहीं भी आपको कट फट ना करना है। उसके बाद देखिए टिप्स नंबर एट में देखिए विकल्प वाले प्रश्न में जो बन पाए उसे पहले हल कर लें। देखिए विकल्प वाले प्रश्न में जो बन पाए उसे पहले हल करना चाहिए। उसके बाद देखिए टिप्स नंबर नाइन में सभी प्रश्नों को ध्यान से हल करें। जितना भी प्रश्न है उसको आपको ध्यान से हल करना है, आपको मिस्टेक कहीं भी नहीं करना है। उसके बाद देखिए टिप्स नंबर टेन में देखिए टाइम को ध्यान में रखते हुए सारे क्वेश्चन का उत्तर लिखें। देखिए टाइम को आपको ध्यान में रखना है और सभी सभी का क्वेश्चन का आंसर करना है। देखिए कभी ये हो जाता है क्या हम लोग टाइम को ध्यान नहीं, नहीं ध्यान में नहीं देते हैं और एक ही क्वेश्चन को करने में रह जाते हैं। इससे क्या होता है, मेरा दूसरा क्वेश्चन छूट जाता है। तो आपको छोड़ना नहीं है, टाइम को ध्यान में रख के सारा क्वेश्चन को आपको अटेंड करना है। उसके बाद देखिए टाइम को मैनेज करें क्वेश्चन से। देखिए जब भी आप एग्जाम में जाए तो आपको जितना टाइम दिया गया है और जितना आपको क्वेश्चन दिया गया है सबको पहले मैनेज कर ले कि एक क्वेश्चन पे मेरा कितना टाइम हमको देना चाहिए एक क्वेश्चन पे, तो उससे क्या होगा आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। उसके बाद देखिए टिप्स नंबर बारह पे चलते हैं। देखिए शांति से सभी प्रश्नों को हल करें। देखिए जब आप शांत रहिएगा तो आपका ज़्यादा मतलब माइंड तेज होगा और ज़्यादा ज़्यादा चीज़ आपको याद रहेगा, और जो भी आप अगर याद करने की कोशिश करेंगे तो वह ज़्यादा याद होगा। और आप अगर आप शांत नहीं रहते हैं तो आपका जो भी याद रहेगा वह भी याद जल्दी नहीं आएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।